होली यानी रंगों का त्योहार भारत के विभिन्न कोनों में फाल्गुन महीना की पूर्णिमा को धूमधाम और उल्लास के साथ मनाया जाता है, जो कि ग्रेगोरियन कैलेंडर के अनुसार फरवरी या मार्च का महीना होता है। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि हर साल होली की तारीख बदल क्यों जाती है, या इस त्योहार को मनाने के पीछे कुछ वैज्ञानिक कारण भी हैं? दरअसल हर साल होली की तारीख बदलने का कारण यही है कि कई अन्य हिंदू त्योहारों की तरह इस त्योहार का समय हिंदू चंद्र कैलेंडर पर आधारित है, जो प्रणाली चंद्रमा और सूर्य की गति पर आधारित है। हिंदू कैलेंडर दो अलग अलग स्वतंत्र कैलेंडर के संयोग से बनता है, जो साथ साथ प्रयोग किए जाते हैं। सौर कैलेंडर जन्मतिथि और ज्योतिष के लिए उपयोग किया जाता है और चंद्र कैलेंडर धार्मिक कार्यों के लिए। फाल्गुन के चंद्रमा की अंतिम पूर्णिमा पर होली होती है, जो सर्दियों के अंत और वसंत की शुरुआत का प्रतीक है। होलिका दहन की रस्में तभी शुरू होती हैं जब शाम को पूर्णिमा होती है और यही वजह है कि देश भर में अलग अलग समय पर होलिका दहन किया जाता है। अब आप जान चुके हैं त्योहार की तारीखें क्यों बदलती रहती हैं, तो होली क्यों मनाई जाती है इसके पीछे कुछ वैज्ञानिक कारणों को भी जान ही लेते हैं। हम शर्त लगाते हैं कि आप उनमें से कुछ के बारे में जानते ही नहीं होंगे। होली का त्यौहार मनाना एक वैज्ञानिक कारण होलिका दहन की परंपरा से भी जुड़ा है। ठंड की समाप्ति और वसंत ऋतु के आगमन के साथ ही पर्यावरण और शरीर में बैक्टीरिया की वृद्धि हो जाती है। ऐसे में जब होलिका जलाई जाती है तो परंपरा के अनुसार जब लोग जलती होलिका की परिक्रमा करते हैं तो होलिका से निकला ताप शरीर और आसमान के पर्यावरण में मौजूद बैक्टीरिया को नष्ट कर देता है, जिसकी वजह से न सिर्फ पर्यावरण स्वच्छ होता है बल्कि शरीर भी स्वस्थ होता है। रंग हमारे शरीर तथा मानसिक सेहत पर कई तरीके से असर डालता है। यह बात कई शोधों में साबित भी हो चुकी है। दरअसल हमारा शरीर कई रंगों से मिलकर बना है। जब भी कोई अंग बीमार होता है तो उसके रासायनिक द्रव्यों के साथ साथ रंगों का भी असंतुलन हो जाता है। ऐसे में रंग चिकित्सा से उन रंगों को संतुलन कर रोगों का उपचार किया जाता है, जिसे color therapy भी कहते हैं। इसलिए रंगों का हमारे जीवन में विशेष महत्व है। होली का त्यौहार साल में ऐसे समय पर आता है जब मौसम में बदलाव के कारण लोग आलसी से हो जाते हैं। ठंडे मौसम के गर्म रुख अख्तियार करने के कारण शरीर का कुछ थकान और सुस्ती महसूस करना प्राकृतिक है। शरीर की सुस्ती को दूर भगाने के लिए लोग ढोल, मंजीरा और अन्य पारंपरिक वाद्य यंत्रों के साथ फाग गीत गाते हैं। यह मानव शरीर को नई ऊर्जा प्रदान करता है। पहले जमाने के लोग होली पर ढाक या पलाश के फूलों या अन्य प्राकृतिक फूलों के साथ रंगीन पानी या विशुद्ध अबीर और गुलाल तैयार किया करते थे। इस तरह के अबीर और गुलाल को शरीर पर डालने से शरीर की त्वचा उत्तेजित हो जाती है और ये पैरों में समा जाते हैं और शरीर के आयन मंडल को मजबूती प्रदान करने के साथ ही सेहत को बेहतर करते हैं और उसकी सुंदरता में निखार लाते हैं। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें और शेयर जरूर कीजिएगा। एस्ट्रोयोगी आपको और आपके पूरे परिवार को होली की ढेर सारी शुभकामनाएं देता है। भरिए जिंदगी में रंग एस्ट्रोयोगी के संग। धन्यवाद।
Astroyogi, India's number one live astrology app.